Hello, Vande Mataram to all my dear 12th standard students. Welcome you on my YouTube channel Learn Grammar Easily with Pankaj sir. So friends, yesterday we have seen, means last time we have seen unit number 3, read 1, manage your stress. So today we will continue unit number 3, read 2, stress control exercises. So friends देखो हमने रीड वन में देखा कि आपकी स्ट्रेस को मैनेज कैसे करें। उसमें अलग अलग तरीके देखे हमने, जिसमें हमने self hypnosis screen exercise anticipating success इस प्रकार के एक्सरसाइज हमने देखे। So today we we will going to start read number two stress control exercise you can see on the screen आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो स्ट्रेस कंट्रोल एक्सरसाइजेस है। तो आज strain screen stress control exercise मतलब तनाव को नियंत्रित करने वाले व्यायाम कैसे है? तो हम लाइन टू लाइन चलते हैं ओके पहले तो हम रोटेट कर लेते हैं स्क्रीन को। ओके अब आगे बढ़ते Short meditation first. Short meditation का मतलब होता है शॉर्ट मतलब छोटा और मेडिटेशन मतलब ध्यान। अल्प या स्मॉल ऐसा छोटा ध्यान कैसे? इसमें एक दिया है, एक एक्सरसाइज दी है। अब ध्यान रहा तो फ्रेंड्स आपको पता ही है, ध्यान सभी जो है आंखें बंद करके ही किया जाता है। ओके तो short meditation first. Short meditation कैसे है तो देखते हैं। Make yourself comfortable, make yourself comfortable कि अपने आप को आरामदायक स्थिति में बैठ जाए, अपने आप को बिठाए। आरामदायक कपड़े भी होने चाहिए जिसमें आप कंफर्टेबली बैठ सकोगे। सो, क्या कहा है? Make yourself comfortable and close your eyes. अब मेडिटेशन का जैसे हमने पहले कहा कि अपने आंखें बंद करनी है, तो make yourself comfortable and close your eyes कि अपने आप को कंफर्टेबल सिचुएशन में अपने आप को रखो और अपनी आंखें बंद कर दो। फिर क्या कहा है देखो, चूज अ वर्ड, ऐसे शब्द को पसंद करो दैट सिंबलाइज, जो संकेत करता हो। Choose a word that symbolize calmness to you. Calmness मतलब शांति। ओके ऐसे एक शब्द को पसंद करो जो सिंबलाइज, जो संकेत देता है, राइट, जो दर्शाता हो, क्या दर्शाता हो? शांति टू यू, आप आप में शांति दर्शाता हो, ऐसे शब्दों को पसंद करो। तो कौन कौन से शब्द लिखे? Harmony, tranquillity, serenity, peace, relax. ये सभी शब्दों का मीनिंग एक ही होता है। आप ग्लोसरी में देखोगे तो ट्रांक्विलिटी का कामनेस होता है, सीरेनिटी का पीसफुलनेस, मतलब यही मीनिंग होता है शांति। तो वही कहा है, choose a word that symbolize calmness to you. ऐसे शब्दों को पसंद करो जो आपको दर्शाता हो, शांति प्रतीत हो, आपके लिए शांति दर्शाता हो, इस प्रकार का शब्द पसंद करो। जैसे पांच शब्द दिए हैं, harmony, tranquillity, serenity, peace and relax. Okay, अब अगले पैराग्राफ में देखो क्या लिखा है।
क्या करना है? अब मेडिटेट, अब मेडिटेट करना है, ध्यान करना है। कैसे? आंखें बंद करके। Meditate on your chosen word, आपके पसंद किए गए, आपके द्वारा सिलेक्टेड किए गए शब्द पर थोड़ी देर तक ध्यान करो, आंखें बंद करके। Visualize scenes that ties in with the word, उस शब्द के साथ ऐसे सीन को, ऐसे दृश्य को विजुअलाइज करो, राइट। कल्पना करो, विजुअलाइज मतलब इमेजिन करो, कल्पना करो ऐसे सीन को जो उसमें जुड़ता हो। टाइज इन मतलब जुड़ना, राइट। उस शब्द के साथ जुड़ता हो ऐसे सीन को, ऐसे दृश्य को विजुअलाइज करो। फ्रेंड्स, हमने पहले भी कहा था कि विजुअलाइज करना तो ऐसे ही विजुअलाइज करें ना कि आप समुद्र किनारे हो, अकेले बैठे हो, चेयर है, मस्त, सूर्य अस्त हो रहा है, सनसेट हो रहा है, आप शांति से बैठे हो, या तो आप कोई आइलैंड पे बैठे हो, वहाँ पे, या इस चारों तरफ से आपसे नदियाँ गुजरती हो, वहाँ पे आपको डिस्टर्ब करने वाला कोई नहीं है। जैसे हमने पहले भी कहा था, इमेजिन करना तो कुछ अच्छा करो जिसमें ऐसा लगे कि आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, you are only alone on that place, कि आप उस जगह पर अकेले हो। फिर क्या करने को कहा है, visualize a scene that ties in with the word, और या तो बिल्ड अप मेंटल इमेज, या कोई मानसिक इमेजन को ऐसा बनाओ। अगर आप सीन को विजुअलाइज नहीं कर पाते तो मन से ही तैयार किया होगा, मानसिक ऐसे इमेज को तैयार करो, वो बनाओ, मतलब दैट इलुस्ट्रेट द वर्ड, जो इस शब्द को सही से दर्शाए, मतलब सही से दर्शाता हो ऐसे शब्द को। जैसे हमने कहा पहले कि उस शब्द को सिलेक्टेड करो, उसी पे ध्यान केंद्रित करो, मतलब शांति मिल रही हो आपको एकदम। आप आ, आ, बड़े से जंगल में हो, राइट, एक जगह पर आप चेयर पे बैठे हो, वहाँ पे पक्षियों का चहचहाने का आवाज़ आ रहा है, राइट, हवा धीमे धीमे फूकी जा रही है, सूर्य प्रकाश धीरे धीरे कम होते जा रहा है, सन इवनिंग का टाइम है। तो इस प्रकार के सीन को विजुअलाइज करो और वही शब्द को मानसिक इमेज आप जो बनाए और उसी के आधार पे आप उस शब्द से सही से न्याय दे पाओगे। फिर आगे क्या कहा है, you can also spend, you can also spend some time imagining what it would feel like if you experience harmony and tranquility inside yourself. देखो क्या कहा है, एक बार फिर से देख लेते हैं हम। You can also spend some time imagining what it would feel like. आप अधिक और समय बिता सकते हो, इमेजिन करते करते आप अधिक समय बिता सकते हो कि आपको क्या महसूस हुआ, आपको क्या महसूस हो रहा है, अच्छा महसूस हो रहा है, तो अधिक से अधिक आप समय बिता सकते हो। If you experience harmony and tranquility inside yourself, अगर आप अपने आप में उस शांति का, उस पीसफुलनेस का अगर आप अनुभव करते हो अपने आप में, तो आप अधिक से अधिक थोड़ा और उस उस सिचुएशन में आप अपना समय बिता सकते हो, कल्पना कर सकते हो कि क्या हो रहा है, किस प्रकार आपको शांति का अनुभव हो रहा है। उस दृश्य को, उस शब्द को आ, आपने जो सिंबलाइज किया, सांकेतिक किया, उसको जो मेडिटेशन कर रहे हो आप उस शब्द के आधार पे, राइट। फिर आगे लिखा है ओपन your eyes again, फिर अपनी एक बार आँखें और फिर से खोल दो। फ्रेंड्स, ये यही कहा है कि आप अपने आप को किस प्रकार से आ, कल्पना कर सकते हो, अपने आप को किस प्रकार से आप अ, अनुभव करा सकते हो। इसीलिए first meditation, short meditation first दिया हुआ। अब अब पढ़ते हैं हम शॉर्ट मेडिटेशन टू। क्या कहा है देखो, pick up, pick a material, एक ऐसा मटेरियल को आ, पसंद करो, चुनो, such as fabrics, dress fabric, जो ड्रेस आप पहनते हो, कपड़ा, कोई भी ऐसा कपड़ा हो और फैब्रिक का कोई प-, आ, आ, आप उस मटेरियल को प-, उठाओ या पकड़ो या चुनो, या तो कोई पत्थर को आप पिक करो, उठाओ, या तो एक पीस ऑफ वुड, कोई लकड़े का एक जो टुकड़ा होगा उसको देखो, और anything else that appeals to you, और कोई भी ऐसी जो आपको अच्छी लगे, और कोई भी वस्तु जो आपके पास हो और आपको अच्छी लगे कि इसको, आ, उठाए और इसके बारे में हम थोड़ा मेडिटेशन करें। फिर क्या करने को कहा है, विथ your eyes close, अब अपने आंखें बंद करके साथ एक्सप्लोर द टेक्सचर. टेक्सचर मतलब होता है बनावट। Explore the texture of this material, इस मटेरियल की जो बनावट कैसी बनाई गई है, किस प्रकार आंखें बंद करके उसको अनुभव करो। हाँ, यहाँ पे स्टिचेस मारे हैं, इस टाइप पे नुकीला है, इस साइड पे एम्ब्रॉयडरी किया गया है, इस साइड पे स्टोन लगाया गया है, इस प्रकार के उसकी स्ट्रक्चर, उसकी बनावट पे अच्छे से अच्छा, अधिक से अधिक आप समय को बिताएं, राइट। उस मटेरियल पे अलग-अलग बनावट जो उसके बारे में आप एक्सप्लोर करो, खोजें। फिर क्या कहा है लास्ट में, spend at least two minutes doing this, कम से कम दो मिनट तो बिताइए करने में, ये करने में कम से कम दो मिनट तो बिताना ही चाहिए आपको। ओके, इस प्रकार शॉर्ट मेडिटेशन टू थी। अब आगे बढ़ते हैं। आ, क्या लिखा हुआ है, give your brain oxygen hit, कि आपका जो ब्रेन है ना उसको ऑक्सीजन हीट दो। ऑक्सीजन हीट दो मतलब आप सोचते हो कि हमारे ब्रेन तक ऑक्सीजन पहुंचता भी है क्या? हाँ फ्रेंड्स, ब्रेन तक जितना ऑक्सीजन पहुंचे ना उतना अच्छी तरह से ब्रेन आपका काम करेगा। तो वही कहा है, give your brain oxygen heat, कि आपके ब्रेन को ऑक्सीजन का हीट दो, ऑक्सीजन दो उसको। कैसे, क्या? तो देखो, half of the problem with being stressed and unable to concentrate properly is that you don't breathe deeply enough to supply your brain with sufficient oxygen. Half of the problem, अधिकतर समस्या क्या होती है कि, अ, विथ बीइंग स्ट्रेस, तनाव में बनने की, तनाव में चले जाने की आधी तो समस्या क्या होती है, And unable to concentrate properly, और आप सही तरह से कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे, is that you don't breathe deeply enough to supply your brain with sufficient oxygen. इसका मतलब ये है कि आप सही से सांस नहीं लेते हो, डीपली इनफ, काफ़ी गहरी मात्रा में आप सांस नहीं लेते हो, टू सप्लाई योर ब्रेन, ताकि आपकी ब्रेन को सफिशिएंट, जितना ज़रूरी उतनी सफिशिएंट मात्रा में ऑक्सीजन नहीं पहुंचता है, राइट। जितनी मात्रा ज़रूरी है हमारे ब्रेन में उतनी मात्रा का ऑक्सीजन हमारे ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता। इसलिए क्या कहा, देखो एक लाइन फिर से देखते हैं। Half the problem with being stress, तनाव में आने की अधिकतर समस्याएं, and unable to concentrate properly, और आप कोई भी बात पे सही से कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते, सही से आप, अ, एकाग्र नहीं रख सकते या सक्षम नहीं हो सकते, is that you don't breathe deeply enough to supply your, supply your brain with sufficient oxygen. इससे क्या होता है, अगर आप गहरी मात्रा में सांस नहीं लेते तो आपका जो ब्रेन तक सफिशिएंट मात्रा में ऑक्सीजन, सफिशिएंट मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन आपके ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता। व्हेन वी गेट स्ट्रेस, देखो आगे क्या कहा है, व्हेन वी गेट स्ट्रेस, जब हम तनाव हो जाते हैं, जब हम तनाव में लग जाते हैं या तनाव हम पे हावी हो जाता है, we tend, we tend to hold our breath और ओनली ब्रेथ। फिर हम क्या कर देते हैं, हम हमारे सांस को रोक देते हैं। रोक देते हैं मतलब सांस नहीं लेते क्या? नहीं लेते हैं, लेकिन क्या हो जाता है, हम जब तनाव में बहुत टेंशन में आ जाते हैं, तनाव में आ जाते हैं, तो क्या करते हैं, हम सही से सांस नहीं ले पाते हैं। We tend to hold our breath, हमें अपने सांस को रोकने की आदत बन जाती है। और या तो only breath in shallow way, shallow मतलब एकदम धीरे धीरे इस मात्रा में सैलो वे में हम सांस लेते हैं, मतलब सही से पहुंचता भी नहीं, लंग्स के यहाँ गर्दन तक पहुंच, बस हो गया हो गया, फिर डायरेक्ट तुरंत, मतलब सांस अंदर जाता है फिर उस पर उसी आप डायरेक्ट तुरंत बाहर फेंक देते हो उसको। ओके, तो यही कहा है, when we get stressed we tend to hold our breath और only breath in shallow ways using the only top part of the lungs. और क्या करते हैं हम, लंग्स जो हमारे फेफड़े ना, फेफड़ों के ऊपर का भाग, मतलब गर्दन के ठीक थोड़ा सा नीचे, वहां तक सांस पहुंचते हम निकाल लेते, बस भाई हो गया, निकल बाहर अभी, राइट। तो मतलब हमारी गति, हम जब तनाव हो जाते हैं सही से सांस भी लेते हैं। जैसे आप देखे होंगे कोई रोता होगा तो वो सही से सांस लेता कि नहीं, ऐसा रो-, रोता रोता वो सही से सांस भी ले नहीं पाता। मतलब जब तनाव भी रहते ना तब भी हम सही से सांस नहीं ले, नहीं ले पाते। इसलिए क्या होता है, हमारे लंग्स के ऊपर के, हमारे फेफड़ों के ऊपर के भाग, भाग तक ही हम सांस ले पाते हैं। ओके, तो देखो आगे क्या कहा, in order to deepen, in order to deepen your breathing, तो क्या कहा है, इन ऑर्डर टू, और इसी उद्देश्य में डीपन योर ब्रेथिंग, Deepen your breathing and get oxygen all the way up into the brain again कि अगर आप गहरी मात्रा में सांस लेने के उद्देश्य से and get oxygen all the way और पूरे समय आपको सही से ऑक्सीजन मिले, हर समय आपको सही से ऑक्सीजन मिले into the brain again आपके ब्रेन को फिर से सही से ऑक्सीजन आपको मिले और काफ़ी गहरी मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में मिले तो do the following exercise for two minutes फिर निम्नलिखित एक्सरसाइज को दो मिनट के लिए करो। अब ऐसी क्या एक्सरसाइज दी है? तो देखो rub both your hands together for a moment to create energy आपके दोनों हाथ जो है ना, रब, रगड़ो रगड़ो, आपके दोनों हाथों को रगड़ो टुगेदर फॉर अ मोमेंट थोड़े कुछ पल के लिए, मोमेंट के लिए रगड़ो टू क्रिएट एनर्जी एनर्जी उत्पन्न ताकि आपका हाथ थोड़ी देर में क्या हो जाए, गर्म हो जाए, राइट। देखो आप अगर हाथ ठंडी के दिनों में हम हाथों को पाम हमारे हथेली ना, हथेली को हथेली हम ऐसे रगड़ते हैं, राइट, तो वही करो। फिर क्या दिया है सेकंड पार्ट में, place your palm on on the top of other on. फिर आपकी जो हथेली है, हथेली के साइड पे एक साइड पे एक हथेली इस प्रकार, मतलब दिखाई तो नहीं देगा इस बार, तो आपकी हथेली से एक हाथ से हथेली से दूसरे हथेली को टच करो, राइट, और उस हथेली को क्या करो, प्लेस ऊपर रखो, place your palms on the top of the other, आपकी हथेली को दूसरे हथेली के टॉप पे रखो, ऊपर रखो, on area just below your navel, और कहाँ रखो, नेवल, नेवल मतलब आपकी नाभि, नाभि के थोड़ा सा नीचे, नाभि के थोड़ा सा नीचे उस दोनों पाम हाथ जोड़कर, आप जो हाथ जोड़ना नहीं है, राइट, जैसे हम नमस्कार करते हैं वैसा हाथ नहीं जोड़ना है। हम जिस प्रकार एक हाथ रहा उसके ऊपर दूसरा हाथ ऐसा रख देने का, साइड साइड से, जोड़ना नहीं है, थोड़ा उसका साइड से, मतलब एक हाथ के ऊपर दूसरा हाथ जैसे रखते ना उस प्रकार अपने नाभि के ठीक नीचे रखना है। फिर आप जैसे सांस लेते हो ना, देखो आपको महसूस होगा सांस लेते ही पेट आपका बाहर आता होगा, सांस लेते ही पेट अंदर जाता होगा। मतलब अगर आपका हाथ आगे बढ़ रहा है और सांस लेते हाथ पीछे हो रहा है तो समझ लो आप सही से डीप मात्रा में सांस ले रहे हो, सही से आपके पेट तक वो ऑक्सीजन पहुंच रहा है, आपके ब्रेन तक ऑक्सीजन पहुंच रहा है। ब्रेथ ब्रेथ कॉन्शियसली, देखो अगली लाइन क्या कहा है, breath consciously into your belly, आपके पेट में सही से आप सांस भरते रहो। Making your palms rise every in breath, कि आप हर सांस पे जब जब सांस लोगे तो आपका देखो पाम रेज होगा, ऊपर आगे जाएगा मतलब, और पीछे आएगा, सांस छोड़ दोगे तो पीछे आएगा, सांस लोगे तो आपका हाथ आगे बढ़ेगा।
राइट। तो इस प्रकार की क्रिया होनी चाहिए। फिर क्या कहा है तीस लास्ट वाला पार्ट भाग है, imagine breathing oxygen into your brain. और आपको इमेजिन करना है, क्या ये कल्पना करना है कि आपका जो ऑक्सीजन है आपके ब्रेन तक पहुंच रहा है, वहाँ तक आपको ब्रेन तक एक्सरसाइज ऑक्सीजन आपको पहुंच रहा है, उसका आपको अनुभव करना है। ओके फ्रेंड्स, टुडे आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, बाकी का जो क्राउन पूल है वो कल पढ़ेंगे। So okay, so till then, जय हिंद, वंदे मातरम।